Hello everyone, straightzero online platform पर आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अखिल और आज के 19 July 2020 के डेली करंट अफेयर्स हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। साथ ही हर क्वेश्चन से जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी मैं आपको बताऊंगा। वीडियो के अंत तक बने रहिए। यह वीडियो आने वाली सभी प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। For more information please visit our website W W W dot straightzero dot in. साथ ही आप हमारे व्हाट्सअप ग्रुप को ज्वाइन करके भी पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। तो लेट्स बिगिन, शुरुआत करते हैं आज की वीडियो की। इस वीडियो के लास्ट में आपको एक क्वेश्चन ऑफ द डे मिलेगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। ये पिछली वीडियो का क्वेश्चन ऑफ द डे, इसका आंसर डिस्कस करते हैं। Recently which company has announced to train 1 million teachers with CBSE? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है सी गूगल। गूगल ने हाल ही में सीबीएसई के साथ एक एग्रीमेंट साइन किया जिसमें उन्होंने दस मिलियन दस लाख एक मिलियन दस लाख टीचर्स को ट्रेन करने की जिम्मेदारी ली है। Next question, when has National Mandela recently celebrated International Day? हाल ही में नेशनल मंडेला इंटरनेशनल डे कब सेलिब्रेट किया गया? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है डी 18 July. नेल्सन मंडेला अफ्रीका के प्रथम राष्ट्रपति थे जिनको लगभग 40-50 साल जेल में रखा गया था। ये इनके आज़ादी के संघर्ष को देखते हुए गांधी जी भी इनसे काफ़ी प्रभावित थे। हर साल संयुक्त राष्ट्र द्वारा 18 July को नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह दिन लोकतंत्र के लिए संघर्ष और दुनिया भर में शांति को बढ़ावा देने के लिए नेल्सन मंडेला के योगदान को याद करने के लिए मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? न्यूयॉर्क यूएसए में, और इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को की गई। संयुक्त राष्ट्र के महासचिव कौन है? Antonio Guterres. Next question, what is the position of India in the recently released global manufacturing risk index 2020? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है सी थर्ड। हाल ही में वैश्विक विनिर्माण जोखिम सूचकांक में भारत तीसरे स्थान पर रहा है। इसके अनुसार भारत में मैन्युफैक्चरिंग और अन्य सेक्टरों में यूरोप, अमेरिका और एशिया प्रशांत में 48 देशों के बीच में एक ग्लोबल सर्वे करवाया गया था जिसमें चार मूल्यांकन के बिंदु रखे गए थे, जिसमें भारत तीसरे स्थान पर रहा है। Next question, who has been appointed as the first female prime minister of Gabon? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है सी ओसुका रापोंडो। सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। गैबोन की पहली महिला प्रधानमंत्री के रूप में रोस क्रिस्टेन ओसांको रेपर्डो को नियुक्त किया गया है। यह देश की 12वीं पीएम है और जुलिन नकोंग बेकले का ये स्थान ग्रहण करेंगे। इस पद को संभालने से पहले ये फरवरी 2019 को रक्षा मंत्री के रूप में भी कार्यरत रह चुकी हैं। गैबोन एक छोटा सा देश है जिसकी राजधानी लिब्रेविल है और गैबोन की मुद्रा है मध्य अफ्रीकी CFA franc. Next question, who has been chosen as the ambassador of Toronto International Film Festival 2020? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ए प्रियंका चोपड़ा। प्रियंका चोपड़ा जी को टोरंटो फिल्म फेस्टिवल के बॉलीवुड अभिनेत्री के रूप में ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया। प्रतिष्ठित फिल्म महोत्सव का आयोजन इस बार कोरोना वायरस महामारी के कारण डिजिटल स्क्रीनिंग और वर्चुअल रेड कारपेट पर आयोजित किया जाएगा, जिसका आयोजन 10 सितंबर से 19 सितंबर 2020 तक किया जाएगा। Next question, which state government has decided to generate electricity from waste generated in the state under an initiative called Waste to Energy? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है सी उत्तराखंड। उत्तराखंड सरकार ने हाल ही में वेस्ट टू एनर्जी नामक एक पहल शुरू की है, जिसमें पाँच वेगा मेगावाट बिजली का उत्पादन कचरे से किया जाएगा। उत्तराखंड पर्यावरण संरक्षण और प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के अनुसार इस कचरे से बिजली का उत्पादन किया जाएगा, जो पहाड़ी क्षेत्रों में तेरह में से दस जिलों में इसकी उपलब्धता सुनिश्चित करेगा। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री कौन है? त्रिवेंद्र सिंह रावत जी। और उत्तराखंड के राज्यपाल कौन है? Baby Rani Maurya. Next question, how long has the IOC recently postpone the 2022 Dakar Yuva Olympic? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है बी 2026। हाल ही में 2022 में होने वाले डेकर यूथ ओलंपिक को 2026 तक के लिए पोस्टपोन कर दिया गया। कोविड नाइन्टीन के कारण तथा अन्य कारणों के कारण इसे 2022 से 2026 में पोस्टपोन कर दिया गया। सेन, सेनेगल की कैपिटल है डेकर और सेनेगल की मुद्रा है पश्चिमी अफ्रीका सीएफए फ्रैंक। सेनेगल में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय लोजेन स्विट्जरलैंड और अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के अध्यक्ष हैं Thomas Bach. Next question, Recently, the winner of the International Press Freedom Award 2020 has been announced in which field? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ए पत्रकारिता, जर्नलिस्ट। हाल ही में इंटरनेशनल प्रेस फ्रीडम अवार्ड 2020 के विजेताओं की घोषणा की है। यह पत्रकारिता पत्रकारिता क्षेत्र में पत्रकारिता क्षेत्र में मुख्य पत्रकार साइदुल आलम, ईरान से मोहम्मद मोशेद, नाइजीरिया से डापो ओलयूरेनोन, रूस से स्वेतलाना प्रोकोपोवा को इसमें शामिल किया गया।
सीपीजे का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? न्यूयॉर्क यूएस में। और सीपीजे क्या है? Committee to protect journalism. CPJ के कार्यकारी निदेशक कौन है? Joel Simon. Next question, recently Purushottam Priyadas ji Swami Shri ji has passed away, who was he? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है सी संत। प्रसिद्ध संत पुरुषोत्तम प्रियादास जी स्वामी जी का हाल ही में कोविड नाइन्टीन के कारण निधन हो गया। ये स्वामीनाथन संस्था के प्रमुख थे। स्वामीनाथन संस्था अनेक देशों में कार्यरत है और ये जिस भी देश में इनका मंदिर है उसी देश में ही वो मंदिर से होने वाली इनकम को खर्च कर देते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है श्री पुरुषोत्तम प्रियदास जी स्वामी श्री एक प्रसिद्ध संत थे। Next question, which state chief minister had recently launched fertilizer distribution programme for farmers? Fertilizer distribution programme कौन से राज्य के मुख्यमंत्री ने लॉन्च किया? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है बी उत्तर प्रदेश। हाल ही में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी द्वारा इसे लॉन्च किया गया। ये आप मैप में देख सकते हैं। ये देश का सबसे बड़ा, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य उत्तर प्रदेश है और इस उत्तर प्रदेश के राज्यपाल है आनंदीबेन पटेल, जो गुजरात की पूर्व मुख्यमंत्री हैं। उत्तर प्रदेश की राजधानी है Lucknow. Next question, where has KVIC opened its first footwear training centre recently? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ए दिल्ली। हाल ही में दिल्ली में केवीआईसी ने अपना first footwear training centre launch किया है। दिल्ली से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं। यह राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र, इसके मुख्यमंत्री श्री अरविंद केजरीवाल है और यहाँ पर उपराज्यपाल होता है क्योंकि ये केंद्र शासित प्रदेश है। यहाँ के उपराज्यपाल हैं श्री अनिल बैजल जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलते हैं कुछ इंपॉर्टेंट वन लाइनर क्वेश्चंस की तरफ जो आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Which state government has announced to give पंद्रह हज़ार rupees for the funeral of COVID nineteen disease? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है Andhra Pradesh. Next question, which state government has announced the creation of COVID ward in its six prisons? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है Madhya Pradesh. Next question, which state government has approved the formation of culture council to save and promote the culture of the state? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है Chhattisgarh. Next question, which state police has launched the cyber campaign? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है Telangana. Next question, which state government has launched the health service on your doorstep initiative? इस क्वेश्चन का राइट आंसर महाराष्ट्र।
क्वेश्चन ऑफ द डे को देखते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। Recently who has been appointed as the new chairman of HCL Technology. चार ऑप्शन आपके सामने, राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। Thanks for watching. इस वीडियो को आप सभी एजुकेशन ग्रुप में शेयर कीजिए। साथ ही अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट www.straightzero.in पर विजिट कर सकते हैं। साथ ही हमारे हमें कोई भी क्यूरी हो तो आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। साथ ही कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी आप अपने क्वेश्चंस के आंसर जान सकते हैं। और हमारे पेड कोर्स की जानकारी के लिए www.straightzero.in पर विजिट कीजिए, जहां पर MPPSC तथा छत्तीसगढ़ तथा अन्य स्टेट एग्जाम्स के कोर्स अपडेट वर्जन अपलोड है। साथ ही ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज़ के लिए भी हमारी वेबसाइट पे विजिट कीजिए। Thanks for watching, God bless you.